Hello everyone, welcome to competition career point. मैं आज आप लोगों के लिए jssc cgl Hindi paper 2 या महिला परीक्षिका सहायक आचार्य 6 से 8 वर्ग की तैयारी कर रहे हैं। अगर आपने हिंदी पेपर 2 को चूज किया है तो उसी के अंतर्गत हम लोग परिंदे कहानी से संबंधित 45 Mcq यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का हम लोग प्रैक्टिस करने वाले हैं। आपको ऐसे ही प्रश्न आपको परीक्षा में देखने को जरूर मिलेंगे। और जिन्हें भी कंप्लीट नोट्स चाहिए, कंप्लीट नोट्स 30 टेस्ट सीरीज, तो वो डायरेक्टली व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कीजिए seven double zero four five zero one four eight six, ये है व्हाट्सएप नंबर। आप लोग इसके आप लोग क्या कीजिएगा, खाली इन्फॉर्मेशन गेन कर सकते हैं मैसेज के थ्रू। ओके, शुरुआत करते हैं हम लोग। परिंदे कहानी के आधार पर बताइए कि मेजर गिरीश नेगी ने लतिका को मैन ईटर ऑफ कुमाऊं कहकर क्यों संबोधित करता था? तो उसे चिढ़ाने के लिए। तो विकल्प डी यहां पर सही उत्तर होगा, उसको चिढ़ाने के लिए। नेक्स्ट है, परिंदे कहानी के बारे में सही कथन क्या है? तो यहाँ पर जितनी भी परिंदे कहानी के बारे में लिखी हुई है सारे सारे सत्य कथन लिखे हुए हैं, एक बार देख लेते हैं। विषय जो है, अपने देश अपने शहर लौटने की उम्मीद में जी रहे लोगों की कहानी है, अपने अतीत से लड़ने वाले लोगों की कहानी है, परिंदे की लतिका की समस्या स्वतंत्रता या मुक्ति की समस्या है, अतीत से मुक्ति, स्मृति से मुक्ति, इस चीज से मुक्ति जो हमें चलाए चलाए चकती है और अपने रेल में घसीट ले जाती है। उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर जितने भी लिखे हुए सारे विकल्प डी सही उत्तर हो जाएंगे, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट है, परिंदे कहानी के अनुसार लतिका के लतिका के निराश मना स्थिति का कारण क्या है? तो मेजर गिरीश नेगी का असामयिक मृत्यु। नेक्स्ट है, चार्ल्स बोवर ना, चार्ल्स बोवर नाम द्वारा किसे पुकारा जाता था? तो गिरीश नेगी को पुकारा जाता था। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन परिंदे कहानी का पात्र नहीं है? तो विकल्प सी होगा शुद्धि। बाकी करीमुद्दीन, हेमंती और मुखर्जी जो हैं ये परिंदे कहानी के पात्र हैं। नेक्स्ट है, गिरीश नेगी कौन था? तो कुमाऊं रेजिमेंट का कैप्टन था। अजी मैम साहब, अभी क्या सर्दी सर्दी आई है, बड़े दिनों में देखना कैसे दांत कटकटाते हैं। कहानी में यह पंक्तियां किसके द्वारा कही गई है? तो कलीमुद्दीन के द्वारा कही गई है। मेरे संग स्नोफॉल देखने कोई नहीं ठहरेगा, यह पंक्तियां कहानी के किस पात्र द्वारा कही गई है? तो मिस लतिका के द्वारा कही गई है। तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा।
लतिका का गिरीश नेगी से परिचय किसने करवाया था? तो डॉक्टर मुखर्जी ने कराया था। डॉक्टर मुखर्जी कॉन्वेंट स्कूल में कौन सा विषय पढ़ाते थे? तो हाइजीन फिजियोलॉजी। सब लड़कियां एक दूसरे के ऊपर गिरती पड़ती किसी नीली वस्तु को छूने के लिए भाग दौड़ करने लगी। पंक्तियां, पंक्ति में किस नीली वस्तु की ओर संकेत किया गया है? तो नीले लिफाफे की पत्र की ओर। नेक्स्ट है, परिंदे कहानी की कथाभूमि है कॉन्वेंट स्कूल की। नेक्स्ट है, परिंदे कहानी के अनुसार होटल में सबसे लोकप्रिय लड़की कौन है? तो सुधा। सब लड़कियां एक जैसी होती है, बेवकूफ और सेंटिमेंटल। परिंदे कहानी के अनुसार यह कथन किसका है? तो डॉक्टर मुखर्जी का है। नेक्स्ट है, लेकिन डॉक्टर कुछ भी कह लो, अपने देश का सुख कहीं और नहीं मिलता। यहाँ तुम चाहे जितने चाहे कितने वर्ष रह लो, अपने को हमेशा अजनबी ही पाओगे। परिंदे कहानी के अनुसार यह कथन किसका है? तो मिस वुड का है। विकल्प सी सही उत्तर होगा। नई कहानी के प्रथम कृति है, विकल्प बी हो जाएगा परिंदे। जूली किस कहानी का पात्र है? तो जूली जो है विकल्प बी हो जाएगा, परिंदे कहानी का पात्र है। नेक्स्ट प्रश्न जो है, परिंदे कहानी के अनुसार ह्यूबर्ट छुट्टियों में कहाँ जाना चाह रहा था? तो दिल्ली। विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नई कहानी के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो नई कहानी में काव्य के उपकरणों का प्रयोग हुआ है। नई कहानी भोगे हुए यथार्थ पर बल देता है। महीप सिंह नई कहानी आंदोलन के प्रवर्तक हैं। परिंदे और वापसी नई कहानी आंदोलन की कहानी है। तो यहां से देखिए विकल्प बी जो है असत्य है। निर्मल वर्मा की परिंदे कहानी को किसने प्रथम कहानी माना है? तो नामवर सिंह। निर्मल वर्मा का पहला कहानी संग्रह कौन सा है? तो विकल्प सी परिंदे। नामवर सिंह के अनुसार नई आंदोलन, नामवर सिंह के अनुसार नई कहानी आंदोलन शुरुआत होती है परिंदे से। नेक्स्ट है, कहानी की नायिका लतिका की समस्या क्या है? स्वतंत्रता या मुक्ति की समस्या, अतीत से मुक्ति की समस्या, ए बी डी, ए और बी दोनों। तो यहाँ पर विकल्प सी सही उत्तर होंगे, ए और बी दोनों हो जाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न जो है, परिंदे कहानी का शीर्षक किस मनोभाव को व्यक्त करता है? तो परतंत्र पक्षी को।
नेक्स्ट है, परिंदे कहानी की नायिका के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो यह मृत की स्मृति में जीती है, हॉस्टल के मायूस माहौल में जीवन बिताती है, तो विकल्प सी होंगे, ए और बी दोनों हो जाएंगे यहाँ पर। परिंदे कहानी के अनुसार मे, मेजर गिरीश नेगी से लतिका का पहला परिचय किसने करवाया था? डॉक्टर मुखर्जी ने कराया था। परिंदे कहानी की पात्र लतिका कॉन्वेंट स्कूल के छात्रावास में किस पद पर कार्य करती थी? तो ये हो जाएगा वार्डन। नेक्स्ट है, परिंदे कहानी के अनुसार डॉक्टर मुखर्जी ने बर्मा क्यों छोड़ा था? जापानी हमले के कारण। नेक्स्ट प्रश्न जो है, परिंदे कहानी में दिए गए कथन में धुंध किसके मन स्थिति का प्रतीक है? तो विकल्प सी हो जाएगा लतिका। नेक्स्ट प्रश्न जो है, निर्मल वर्मा का पहला कहानी संग्रह कौन सा है? तो परिंदे हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न जो है, क्या मैं किसी खुसट बुढ़िया से कम हूं, अपने अभाव का बदला इशारों के लिए जा रही हूं। परिंदे कहानी में ये कथन किसका है? तो ये जो कहानी है किसके विषय में है? लतिका, लतिका का कथन है ये। नेक्स्ट है, परिंदे कहानी में मेजर गिरीश नेगी किस रेजिमेंट पर कार्य कार्यरत थे? तो कुमाऊं रेजिमेंट। नेक्स्ट प्रश्न जो है, परिंदे कहानी की लतिका कितने वर्षों से छुट्टियों में छात्रावास में ही रह रही थी? तो तीन वर्ष। नेक्स्ट प्रश्न जो है, परिंदे कहानी में डॉक्टर मुखर्जी कहाँ के रहने वाले थे? तो विकल्प होगा बर्मा। नेक्स्ट प्रश्न है, परिंदे कहानी का प्रकाशन कब हुआ था? तो विकल्प होगा 1960 ईस्वी। नेक्स्ट प्रश्न है, परिंदे कहानी के पात्र हैं Richard, doctor Mukherjee, Ramdhan, mister Hubert. तो डॉक्टर मुखर्जी और मिस्टर ह्यूबर्ट, तो बी और डी आपका सही होता है, विकल्प डी, विकल्प सी सही उत्तर हो जाएंगे, बी और डी दोनों। परिंदे कहानी किस कहानी संग्रह में संकलित है? तो विकल्प ए परिंदे। नेक्स्ट है, परिंदे कहानी सर्वप्रथम किस पत्रिका में छपी थी? तो विकल्प ए हो जाएगा हंस पत्रिका में छपी थी। नेक्स्ट है, परिंदे कहानी के पात्रों में शामिल नहीं है, तो लतिका, गिरीश नेगी, मिस वुड, मंदाकिनी, तो विकल्प डी हो जाएंगे मंदाकिनी। नेक्स्ट है, परिंदे कहानी का मूल विषय क्या है? तो विकल्प ए मध्यवर्गीय जीवन में व्याप्त अकेलापन। नेक्स्ट प्रश्न है, परिंदे कहानी की नायिका कौन है? तो मिस लतिका, विकल्प ए सही उत्तर हो जाएंगे। नेक्स्ट है, परिंदे संग्रह में संकलित कहानियों की संख्या कितनी है? तो विकल्प सी हो जाएंगे, सात हो जाएंगे।
परिंदे किस विधा की रचना है? तो विकल्प सी हो जाएंगे, कहानी। नेक्स्ट है, परिंदे कहानी कहानी का अर्थ कौन है? निर्मल वर्मा है। और अब देख लेते हैं लास्ट प्रश्न जो है पात्र परिचय से रिलेटेड आते हैं। तो परिंदे कहानी का जो पात्र परिचय है, परिंदे कहानी निर्मल वर्मा द्वारा रचित है। देखिए बहुत सारे पात्र हैं इसमें, तो लतिका प्रमुख पात्र है, नायिका भी है, वार्डन काम करती है। सुधा, जूली, करीमुद्दीन जो नौकर था, डॉक्टर मुखर्जी हाइजीन और फिजियोलॉजी के फा-, आ, फादर मिस्टर हैं, मिस्टर ह्यूबर्ट संगीत शिक्षक हैं, Girish Negi Kumaon regiment, Miss Wood principal है, फादर एलमंड, हेमंती, ये सब सारे क्या हैं बताओ कि परिंदे कहानी के पात्र हैं, प्रमुख पात्र। और भी कुछ डिटेल हैं आप देख सकते हैं। जब नोट्स लीजिएगा, इसका पीडीएफ लीजिएगा तो आपको सारे नोट्स में रहेंगे। यहाँ पर डिटेल से रहेगा, वो सब जितना पात्र रहेंगे सारे डिटेल से रहेंगे, आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर सारे। ओके, तो ये था आपको जितनी भी परिंदे कहानी सबको जानना चाहिए था मैंने दिया हूँ। और इसके onliner prashn uttar भी आपको इसी चैनल के माध्यम से देखने को मिला होगा और उसी का ये Mcq है। तो आप दोनों को पढ़िए, सारांश पढ़िए, पात्र परिचय पढ़िए, आपका यहाँ से प्रश्न नहीं छूटेगा। आइए बार कहानी भी जरूर से जरूर आप टेक्स्ट बुक से पढ़ने की कोशिश कीजिए, ताकि वहाँ से भी प्रश्न बनेंगे। तो जिन्हें भी जिन्हें भी कंप्लीट नोट्स चाहिए, टेस्ट से चाहिए, तो आप seven double zero four five zero one four eight six पर आप व्हाट्सएप पर मैसेज करके इन्फॉर्मेशन गेन कर सकते हैं, only message. Okay, thank you so much for watching my video.